हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम श्रीकांत पांडे जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। गेम खेली गई थी जुलाई 2021 में Sochi रशिया के अंदर, और यहाँ खेलने वाले खिलाड़ी थे एंडरसन मैट्स और Pablo Salinas Herrera. शुरू करने से पहले मैं यहाँ इस बोर्ड को पहले रीशफल कर दूं, और फ्रेंड्स यहाँ पहले शुरू किया था एंडरसन मैट्स ने नाइट एफ थ्री के साथ, तो डी फाइव रिस्पॉन्स आया Pablo का, E three then knight F six, C four C six, knight C three, then हुआ ई सिक्स बी थ्री, तो बिशप आया डी सिक्स स्क्वायर पर, डी फोर, और इसके बाद यहाँ ब्लैक ने कैसल किया, क्वीन गई सी टू स्क्वायर पर, then knight at B goes to D seven, bishop आया ई टू स्क्वायर पर, देन हुआ बी सिक्स, और इसके बाद यहाँ आप कहीं जाकर एंडरसन ने कैसल किया, bishop B seven, then bishop B two square पर, क्वीन गई ई सेवन स्क्वायर पर, तो rook at A goes to D one, then rook at A goes to D eight, rook at F goes to E one, then rook at F goes to E eight. दोनों खिलाड़ियों की मेरे ख्याल से ओपनिंग बहुत परफेक्ट हो चुकी है, अब बस अपने अपने गेम प्लान्स को इम्प्लीमेंट करना है। बिशप आया एफ वन स्क्वायर पर फॉर वाइट, देन हुआ सी फाइव, मेटल एक्शंस करना ही पड़ेगा, C takes D five, E takes D five, then हुआ जी थ्री, तो रुक आया सी एट स्क्वायर पर, क्वीन के सामने सीधा रुक को रखा गया है, तो बिशप एच थ्री, लेकिन यहाँ पहले वाइट का मूव आया। आखिर स्ट्रेटेजी क्या है? नाइट तो जरूर यहाँ शफल होने ही वाला है। Well, C takes D four, knight takes D four होने के बाद हुआ बिशप बी फोर, और यहाँ इस नाइट पर प्रेशर बना है, ऑलरेडी पहले ही नाइट पिन है, इनफैक्ट डबल साइडेड पिन है, रुक भी यहाँ पिन हो चुका है, और ब्लैक का नाइट इस ई फोर स्क्वायर पर आकर प्रेशर बनाने के लिए काफी है। तो क्या यहाँ एफ वन आगे पुश हो जाना चाहिए था? माइट भी, लेकिन knight D goes to E two यहाँ पहले वाइट ने किया, knight E four as obvious, और यहाँ इस पॉइंट पर आई थिंक रुक का एफ वन स्क्वायर पर जाना नेसेसरी था। वो नेसेसिटी क्यों है? क्योंकि गेम मैंने आगे तक देखी है। यहाँ वाइट ने किया ए थ्री, और इस डेंजरस बिशप को जो भी कुछ यहाँ से डिसाइड करना है करने देने दिया, लेकिन यहाँ पर Pablo ने पहले किया नाइट टेक्स एफ टू, और फ्रेंड्स अब आपकी समझ में आ गया होगा कि रुक को क्वीन और यहाँ ये ई थ्री पॉन कितना डेंजरस अटैक यहाँ लग चुका है। इट मीन्स अगर यहाँ white king takes F two को ऑप्ट करता है तो गेम किस तरह से चेकमेट तक जाएगी आप यहाँ देखिए। Queen takes E three check होगा, किंग को फाइनली एफ वन स्क्वायर पर जाना ही होगा, अदरवाइज यहाँ इस डी पॉन के आगे पुश होने के बाद एक डिस्कवर्ड चेक भी बनेगी। Well, queen F three check होगा, किंग को जी वन स्क्वायर पर जाना होगा, then bishop C five check, और इस चेक से बचने के लिए क्या आइटम है जो बीच में लगाया जा सकता है? नाइट मुझे नहीं लगता बहुत ज्यादा वर्क करने वाला होगा, क्योंकि रुक टेक्स रुक, रुक शिफ्ट होगा, और फिर यहाँ इस नाइट को लिया जा सकता है, और वो भी एक चेक के साथ, चेकमेट के साथ बल्कि। तो नाइट डी फोर लग गया, bishop takes D four with check, rook लग गया बीच में, then bishop takes E three with check, queen बीच में लगी, bishop takes F two with check, king F one square पर, देन बिशप डी फोर, और यहाँ इस ई फाइल पे रखे हुए साइलेंट रुक की वजह से ही गेम चेकमेट तक पहुंच जाएगी।
तो नाइट तो बिल्कुल सेफ है। यहाँ पर White ने किया A takes B four, pawn के बदले में यहाँ पर बिशप को लिया गया। Knight takes H three, bishop वापस मिल गया है, वो भी एक चेक के साथ। किंग फाइनली लैंड किया है एफ वन स्क्वायर पर, then queen takes E three और सिचुएशन क्या बनी है? सिचुएशन बनी है चेकमेट करने की। तो क्वीन एफ फाइव, नाइट बीच में से हटता है, चलिए छोड़िए। क्वीन के एफ फाइव स्क्वायर पर आने के बाद यहाँ कम से कम चेकमेट तो कुछ देर के लिए टल गई है। Knight F six, then bishop आया सी वन स्क्वायर पर और क्वीन पर अटैक है। इतना डेंजरस अटैक यहाँ ब्लैक लगा चुका है तो पीसेस को भगाना तो होगा ही वापस। जैसे ही ये क्वीन कहीं सेफ स्क्वायर, मतलब ब्लैक के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर किसी सेफ स्क्वायर पर जाएगी तो यहाँ ब्लैक को अपना ये नाइट भी गंवाना होगा। लेकिन यहाँ पर खेला गया पहले नाइट जी फोर का मूव, और फ्रेंड्स ये मूव काफी सरप्राइजिंग है। डायरेक्टली यहाँ क्वीन सेक्रीफाइस आ रहा है, इनफैक्ट नाइट सेक्रीफाइस भी आ रहा है, दोनों ही आ रहे हैं, दोनों को कंसिडर किया जाएगा। अगर मान लेते हैं कि यहाँ पर क्वीन टेक्स जी फोर नाइट, तो बकवास मूव है, क्वीन एफ टू चेक और यहाँ मेट हो गई। लेकिन अगर यहाँ बिशप टेक्स ई थ्री किया गया तो उसके बाद knight takes E three, king queen पर फॉर्क, लेकिन जरूरत नहीं है, चेकमेट ऑलरेडी हो चुकी होगी। यहाँ इस नाइट ने दोनों स्क्वायर्स और दूसरे नाइट ने चेक और दैट वुड बी चेकमेट। तो White के लिए बहुत प्रॉब्लम वाला काम था यहाँ पर। White ने यहाँ अपने रुक को रखा डी थ्री स्क्वायर पर, लेकिन फर्क कोई पड़ा नहीं है। यहाँ पर पहले मूव आया डी फोर का, और डी फोर मूव आने के बाद फ्रेंड्स क्या थ्रेट बनी हुई है, यहाँ ये बिशप का रास्ता और खुल चुका है, यानी कि अब ये नाइट यहाँ इस एच टू स्क्वायर पर जाकर चेकमेट करने के लिए बिल्कुल तैयार है। दूसरे नाइट ने बाकी दो इंपॉर्टेंट स्क्वायर कवर किए हुए हैं। तो rook at E goes to D one के ऑप्शन को White ने यहाँ चुना और अपने इस किंग के जाने के लिए एक एस्केपिंग स्क्वायर को चुना। क्या ये स्क्वायर काम कर पाएगा? बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि पहले मूव आया क्वीन जी वन चेक का, और ऐसा करने के बाद ये जो नाइट इस जी वन स्क्वायर का जो डिफेंस कर रहा था वो रुक के लिए पूरी डायगोनल को फ्री कर चुका होगा। Knight takes G one. Then final move आया यहाँ पर Pablo हरेरा का, वो था knight takes H two check, और यहाँ मेट, यहाँ ई फाइल पे रुक है, नाइट ने चेक दी हुई है और बाकी जो स्क्वायर्स बचे हुए हैं वो बिशप और नाइट की मदद से क्या बेहतरीन यहाँ पर चेकमेट है। फ्रेंड्स कमाल का चेकमेटिंग पैटर्न है, मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी लोगों को ये और ये चेकमेटिंग पैटर्न जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.